हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Rural Urban Continuum के बारे में। आज इस Rural Urban Continuum के क्लास में हम कौन सी कौन सी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं पहले वो देख लेते हैं। हम पहले देखेंगे कि approaches to study urban phenomena. हम जब भी अर्बन स्टडीज़ करते हैं, अर्बन के चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं, तब कुछ अप्रोचेस हम यूज़ करते हैं। उन वो अप्रोचेस क्या है वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। फिर देखेंगे हमारा जो आज का main concept rural urban continuum. ये Rural Urban Continuum क्या है, इसको किसने दिया है और इसको हम Rural Urban Continuum क्यों कहते हैं। फिर देखेंगे Robert Redfield's contribution. Robert Redfield ने Rural Urban Continuum पे किस तरीके का कंट्रीब्यूशन किया है, उन्होंने फोक सोसाइटीज़ का किस तरीके का कैरेक्टरिस्टिक्स दिया है, अर्बन सोसाइटीज़ को उनको उन्होंने किस तरीके से डिफाइन किया है और Tribal Urban Continuum के बारे में उन्होंने क्या बोला है। फिर आखिर में देखेंगे कि Rural Urban Continuum का जो क्रिटिसिज्म है, जो ऑस्कर लुइस ने दिया है, उनका क्रिटिसिज्म्स हम देखेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट्स है, आप प्लेलिस्ट से स्टडी कर सकते हैं, आपको बहुत हेल्प मिलेगा। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि हम डिफरेंट अप्रोचेज यूज़ करते हैं हमारा अर्बन अर्बन फेनोमेना को स्टडी करने के लिए। हम मेनली दो तरीके का अप्रोच यूज़ करते हैं, एक है ट्रेट कॉम्प्लेक्स अप्रोच, दूसरा है आइडियल टाइप अप्रोच। ये जो आइडियल टाइप अप्रोच है इसको मैक्स वेबर ने दिया है और आइडियल टाइप अप्रोच में हम दो तरीके का अप्रोच की बात करते हैं, एक है नॉन पोलर अप्रोच और दूसरा है पोलर अप्रोच। पोलर अप्रोच को ही Rural Urban Continuum भी कहा जाता है। तो चलिए अब देखते हैं ये सारे अप्रोचेस क्या है। हम पहले जानते हैं कि ये ट्रेट कॉम्प्लेक्स अप्रोच क्या है। ये ट्रेट कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स अप्रोच का मतलब है जब भी हम अर्बन फेनोमेना का स्टडी करते हैं, Urban sociology का स्टडी करते हैं, वहाँ पर बहुत सारे चीज़ों के बारे में हम स्टडी करते हैं, उनके ट्रेट्स, जो भी उनके कैरेक्टरिस्टिक्स है, फीचर्स है, उन सारे चीज़ों के बारे में स्टडी करते हैं। जैसे उनका occupation, size, density, homogeneity, heterogeneity, environment, ये सारी चीज़ों के बारे में हम स्टडी करते हैं। इसको ही कहा जाता है ट्रेट कॉम्प्लेक्स अप्रोच, यानी कि हम डायरेक्टली उनका जो ट्रेट्स है, उनका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, उनको स्टडी करते हैं।
और दूसरा जो अप्रोच है वो है द आइडियल टाइप। ये आइडियल टाइप अप्रोच मेनली हम मैक्स वेबर से देखते हैं। उनके क्लास में, मेरे चैनल पे मैक्स वेबर के ऊपर एक क्लास है, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि आइडियल टाइप के बारे में मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। अब थोड़ा देख लेते हैं कि आइडियल टाइप होता क्या है। आइडियल टाइप मेनली ऐसा कोई टाइप नहीं है, ये एक मेथोडोलॉजिकल डिवाइस है, यानी कि ये एक कंपैरिजन का मेथड है जहाँ पर हम कंपेयर कर सकेंगे कि ओरिजिनली आपका टाइप क्या है और आप कौन सी चीज़ के बारे में स्टडी कर रहे हैं। यहाँ पर मेनली हम कंपेयर करते हैं। यहाँ पर कोई एक चीज़ आपके सामने रखा होगा कि ये एक आइडियल टाइप है, ये एक प्योर टाइप है। अगर हम किसी अर्बन सोसाइटी के फीचर्स के बारे में बात करेंगे तो मेरे हमारे पास पहले एक आइडियल टाइप रहेगा कि वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। फिर हम उसको किसी एक सिटी के या फिर किसी एक जगह के हिसाब से कंपेयर करेंगे कि एक्चुअली में वो चीज़ें हो रही है कि नहीं हो रही है। इस चीज़ को, जो चीज़ को हम लेते हैं, जो, जो डिवाइस हम यूज़ करते हैं, उसको कहा जाता है आइडियल टाइप। आइडियल टाइप जब भी हम अप्रोच यूज़ करते हैं, यहाँ पर दो तरीके का आइडियल टाइप अप्रोच है, एक है नॉन पोलर और दूसरा है पोलर। नॉन पोलर अप्रोच क्या होता है? नॉन पोलर अप्रोच में हमारा जो कॉन्सेप्ट है, ये आइडियल टाइप है, ये आइडियल टाइप से ही हम तुलना करते हैं। हमारे पास एक चीज़ होती है, एक कैरेक्टरिस्टिक्स का एक पूरा लिस्ट होता है, उसके साथ हम टाली करते हैं, कंपेयर करते हैं, उस चीज़ को हम प्योर पकड़ते हैं। जो भी हम आइडियल टाइप पकड़ेंगे, लेंगे चीज़, उसको ही हम प्योर समझते हैं और उसके साथ बाकी सारे चीज़ों को हम कंपेयर करते हैं। इसको कहा जाता है नॉन कॉम नॉन पोलर अप्रोच। यहाँ पर कोई पोलर ओपोजिट नहीं है, यहाँ पर प्योरली डायरेक्टली हम एक चीज़ के कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ दूसरे चीज़ का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको हम स्टडी करते हैं। यहाँ पर जो चीज़ होता है ये एक्चुअल में चीज़ नहीं होता, ये एक एम्पिरिकल इंस्टेंस होता है। मतलब किसी भी चीज़ को हम समझ लेते हैं, हम सोच लेते हैं हमारे दिमाग में कि नहीं, इस चीज़ का कैरेक्टरिस्टिक, जैसे एक सिटी होगा, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, आइडियल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या होना चाहिए। अगर कोई भी सिटी आइडियल होगा तो उसका क्या-क्या फीचर्स होने चाहिए, ये सारे चीज़ें हम ले लेते हैं, उसके साथ फिर कंपेयर करते हैं। इसका मतलब हमारे पास एक्चुअल में ऐसा कोई सिटी रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है, हम सिर्फ हमारे सोचने के लिए, हमारे कॉन्सेप्ट क्रिएट करने के लिए हम इस चीज़ को तैयार करते हैं। ये सिर्फ एक कॉन्सेप्चुअल डिवाइस है, ये एक्चुअल में कोई चीज़ होता नहीं है, ये सिर्फ कंपैरिजन के लिए यूज़ किया जाता है। ये जो मेथड है इसको हम कहते हैं नॉन पोलर अप्रोच। ये आइडियल टाइप में नॉन पोलर अप्रोच है। ये यहाँ पर हम डायरेक्टली एक चीज़ के साथ दूसरे चीज़ को कंपेयर करते हैं। और दूसरा जो होता है वो है पोलर या फिर Rural Urban Continuum. यहाँ पर पोलर का मतलब क्या है? यहाँ पर ऐसे दो चीज़ों को लिया जाता है जहाँ पर एक चीज़ दूसरे चीज़ का ओपोजिट हो, इसको ही कहा जाता है पोलर ओपोजिट। जैसे हम कोई भी चीज़ का चुंबक ले लेते हैं, मैग्नेट ले लेते हैं, उसका जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है वो दोनों ओपोजिट होते हैं, उन दोनों को हम ओपोजिट पकड़ते हैं। सेम तरीके से हम जब भी स्टडी करेंगे आइडियल टाइप का, वहाँ पर भी हम पोलर ओपोजिट चीज़ें ले लेते हैं। इन दो पोलर ओपोजिट को हम कंपेयर करके ही हमारा स्टडी को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पर हम जब भी रूरल अर्बन की बात करते हैं, रूरल को हम एक साइड में रखते हैं और अर्बन को दूसरे साइड में रखते हैं। ये दोनों को हम पोलर ओपोजिट समझते हैं। इन दोनों को ओपोजिट साइड में रखकर ही हम चीज़ों को स्टडी करते हैं। और यहाँ पर जो कॉन्टिन्यूअम है, कॉन्टिन्यूअम वर्ड का क्या मतलब है? कॉन्टिन्यूअम मतलब रूरल से हम अर्बन तक एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस से गुजरते हैं। रूरल से अर्बन हम डायरेक्ट पूरा ऑपोजिट नहीं होता है, ओरिजिनली ये पूरा का पूरा ऑपोजिट नहीं होता है, ये जॉइंट होता है, एक दूसरे के साथ हम इनको जॉइंट कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। कैसे रूरल सोसाइटी धीरे धीरे करके अर्बन सोसाइटी में कन्वर्ट हुआ है, या फिर किसी भी रूरल सोसाइटी को हमें अर्बन में पहुंचाने के लिए किस कैसे कैसे चेंजेस करने पड़ सकते हैं, ये एक कंटिन्यू कंटिन्यूअस प्रोसेस है, इसलिए इसको कहा जाता है Rural Urban Continuum, जहाँ पर हम कंटिन्यूअसली चीज़ों को देखेंगे, एनालाइज करेंगे और चेंज करके ही एक पोलर से दूसरे पोलर तक हम जा सकेंगे। यहाँ पर जब भी हम पोलर या फिर Rural Urban Continuum की बात करेंगे, ये दोनों को हम कभी भी वाट वाटर टाइट कंपार्टमेंट में नहीं रख सकते, मतलब हम दो डिब्बे में नहीं रख सकते कि नहीं ये पूरा अलग हो गया या दूसरा अलग हो गया, ऐसा नहीं हो सकता। ये दोनों मिक्स है, एक जगह से दूसरी जगह तक धीरे धीरे पहुंचता है, इसको ही कहा जाता है Rural Urban Continuum. ये चीज़ कंटिन्यूअसली चलती रहती है। यहाँ पर हम जब भी Rural Urban Continuum की बात करेंगे, Rural Urban Continuum को Folk urban continuum भी कहा जाता है। रूरल रूरल यानी कि गांव की सोसाइटी, फोक मतलब ये भी गांव के ही सोसाइटी, इसलिए आप कंफ्यूज्ड मत होना जब भी आपका एग्जाम में आए Rural Urban Continuum या फिर Folk urban continuum, ये दोनों सेम चीज़ है। ये दोनों चीज़ों के बारे में पहले Robert Redfield ने ही बताया है। Robert Redfield ने ही पहले Rural Urban Continuum के ऊपर काम किया है। बाद में धीरे धीरे बहुत सारे थिंकर्स हैं जिन्होंने इस आइडिया को डेवलप किया। यहाँ पर जब भी हम फोक अर्बन से फोक से अर्बन तक पहुँचते हैं, यहाँ पर क्या क्या चेंजेस होती है, कौन सी चे, वो चेंजेस है जो हमें दिखाई पड़ती है।
पहला है cultural intimacy and organisation to disorganisation. मतलब जो भी गांव वाली रूरल या फिर फोक सोसाइटी है वहाँ पर कल्चरल इंटीमेसी और ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा है। मतलब एक कल्चर, वहाँ का जो कल्चर है वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, वहाँ के जो लोग हैं एक दूसरे के साथ डायरेक्टली रिलेटेड है। वहाँ का जो ऑर्गेनाइजेशन है, रिलीजन का ऑर्गेनाइजेशन हो या फिर कल्चर का ऑर्गेनाइजेशन हो, वो बहुत ही इंटीमेट है। और अगर हम इससे अर्बन तक पहुँचे तो अर्बन में हम देखते हैं कि ये सारे चीज़ें बहुत डिसऑर्गेनाइज्ड है। लोगों का जो एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप है ये भी बहुत डिसऑर्गेनाइज है। यहाँ पर हर कोई अपने बारे में सोचता है, लेकिन हम जब भी गांव के बारे में देखते हैं तो वहाँ पर एक दूसरे के लिए सोचते हैं। इस तरीके से हम इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं। और दूसरा जो चीज़ हम देख सकते हैं, कलेक्टिविटी और कम्युनिटी ओरिएंटेशन टू इंडिविजुअलाइजेशन। मतलब यहाँ पर गांव में रूरल सोसाइटी या फिर फोक सोसाइटी में हम कलेक्टिवली एक साथ एकजुट होकर काम करते हैं। अगर कोई भी डिसीजन लेना हो तो हम एकजुट होकर ही लेते हैं, कोई भी काम करना हो एकजुट होकर करते हैं। लेकिन ऑपोजिट में हम जब भी अर्बन सोसाइटी की बात करेंगे वहाँ पर हम इंडिविजुअली काम करते हैं, वहाँ पर हम खुद से काम करना पसंद करते हैं, वहाँ पर हम एकजुट होकर काम नहीं करते हैं, वहाँ पर हम इंडिविजुअली काम करते हैं। गांव में सेक्रेट का जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते हैं और ऑपोजिट में हम अगर अर्बन की तरफ देखें वहाँ पर सेकुलर चीज़ है, वहाँ पर लोग रिलीजन के ऊपर सेक्रेट प्रोफेन ये सारे चीज़ों के ऊपर ज़्यादा विश्वास नहीं करते, लोग ज़्यादा सेकुलर होते हैं और गांव में लोग ज़्यादा सेक्रेट होते हैं। ये सारे चीज़ें हम देख सकते हैं कि हमारे गांव से होकर जब भी शहरों तक पहुंचता है, रूरल से होकर अर्बन तक पहुंचता है, ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, धीरे धीरे एक जगह से दूसरी जगह तक जाके पहुंचता है। अब देखते हैं Robert Redfield ने किस तरीके का कंट्रीब्यूशन किया है। Robert Redfield ही है वो इंसान जिन्होंने पहले Rural Urban Continuum के बारे में बताया था। उन्होंने मेनली फोक सोसाइटी को डिफाइन किया था और फोक सोसाइटी के साथ साथ उन्होंने अर्बन सोसाइटी का भी डिफिनेशन दिया था। उन्होंने कहा था कि ये जो फोक सोसाइटी और अर्बन सोसाइटी है ये दो पोलर ऑपोजिट है, ये एक दूसरे से पूरा का पूरा ऑपोजिट है। इन्होंने आइडियल टाइप क्रिएट करने की बात की थी, लेकिन इनके हिसाब से जो रियलिटी है, हम रियलिटी में ऐसा कोई चीज़ नहीं देखते कि फोक और अर्बन पूरा पोलर ऑपोजिट ये दोनों अलग-अलग रहेंगे, ऐसा हम रियलिटी में नहीं देखते। हम रियलिटी में ये देखते हैं कि कोई भी फोक सोसाइटी धीरे-धीरे धीरे-धीरे करके अर्बन सोसाइटी में डेवलप होता है, मतलब धीरे-धीरे वो कंटिन्यूअस प्रोसेस से गुजरता है। इसको ही उन्होंने डिफाइन किया था और कहा था इसी चीज़ को हम कहते हैं Rural Urban Continuum.
अब उन्होंने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिए थे फोक सोसाइटी के। फोक सोसाइटी के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमें जानना होगा ताकि हम अच्छी तरीके से समझ सके कि फोक और अर्बन सोसाइटी में क्या फ़र्क है और एक फोक सोसाइटी से अर्बन सोसाइटी में पहुंचने में क्या क्या स्टेप्स हो सकते हैं। यहाँ पर जो भी फोक सोसाइटी है वो स्मॉल होता है, छोटा होता है, वो आइसोलेटेड होता है, मतलब बाकी दुनिया से बहुत अलग होता है, उसका अपना अलग तरीका होता है। यहाँ पर ज़्यादातर लोग नॉन लिटरेट होते हैं, यहाँ पर होमोजेनियस रूल्स फॉलो होते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं strong sense of group solidarity, यानी कि लोग एक साथ एकजुट होकर रहते हैं। यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सेंस हम देख सकते हैं ग्रुप सोलिडरिटी की। यहाँ पर जो लिविंग स्टाइल है वो बहुत ही कन्वेंशनल है। यहाँ का लोग जो है वो हम कह सकते हैं ये लोग बहुत ही कल्चर मानते हैं, कल्चरल तरीके से रहते हैं। उनका कल्चर जिस तरीके का भी होगा वो लोग उस चीज़ को फॉलो करते हैं। फिर उनका जो बिहेवियर पैटर्न है वो ट्रेडिशनल है, वो पर्सनल तरीके से नहीं, वो लोग ट्रेडिशनल तरीके से चीज़ों को समझते हैं। वहाँ पर लीगल चीज़ें ज़्यादा नहीं होती है, वहाँ पर कुछ उस जगह का ही कुछ रूल्स नॉर्म्स होते हैं जो वो लोग पालन करते हैं। फिर उन्होंने अर्बन सोसाइटी के बारे में भी कुछ चीज़ें बताया था। उन्होंने मेनली हम जब भी बात करेंगे अर्बन सोसाइटी के बारे में, उन्होंने रूरल सोसाइटी के बारे में जिस जिस तरीके के कैरेक्टरिस्टिक्स दिए थे उन तरीके उस हिसाब से कोई चीज़ उन्होंने डिस्कस नहीं किया था। लेकिन उन्होंने बताया था कि urban society folk society polar opposite है, मतलब अगर गांव आइसोलेटेड होगा तो इसके ऑपोजिट होगा अर्बन सोसाइटी में, अगर गांव में लोग इलिटरेट है तो अर्बन सोसाइटी में लिटरेट। इस तरीके से हम इसको कंपेयर कर सकते हैं। उन्होंने इसको पोलर ऑपोजिट के हिसाब से ही डिफाइन किया था। उन्होंने अर्बन सोसाइटी को कहा था कि ये एक मॉडर्न सोसाइटी है जहाँ पर चीज़ें बहुत ज़्यादा रेपिडली चेंज होता है और जहाँ पर हम देख सकते हैं कि रूरल सोसाइटीज़ के जो फीचर्स है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, इसके ऑपोजिट चीज़ें हम अर्बन सोसाइटीज़ में देख सकते हैं। उन्होंने Tribal Urban Continuum के बारे में भी बताया था। उन्होंने पहले तो बताया था Rural Urban Continuum के बारे में, Rural Urban Continuum को Folk Urban Continuum भी कहा जाता है, और उसके बाद उन्होंने कहा था Tribal Urban Continuum के बारे में, Tribal Urban Continuum. यहाँ पर उन्होंने बताया था कि किस तरीके से एक ट्राइबल सोसाइटी या फिर फोक सोसाइटी अर्बन सोसाइटी में कन्वर्ट होता है। उन्होंने ये स्टडी शिकागो यूनिवर्सिटी में किया था। उन्होंने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बताया था। उन्होंने एक डायग्राम तैयार किया था जिसको हम अगर अच्छी तरीके से देखें तो समझ सकेंगे कि किस तरीके से हमारा रूरल सोसाइटी धीरे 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 अर्बन सोसाइटी में डेवलप होता है। तो चलिए हम देखते हैं।
यहाँ पर ये डायग्राम है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो पॉइंट है ये है हमारा मेनली फोक सोसाइटी। यहाँ से ही हमारा फोक सोसाइटी का स्टार्टिंग होता है। यहाँ पर हम ट्राइब ट्रांसमिशन और माइग्रेशन के द्वारा वो लोग एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं, जहाँ पर फोक्स लोग बहुत चेंज हो जाए, रिमेट फोक्स हो जाएंगे, वेस्टिगल फोक हो जाएंगे, इस तरीके से बहुत सारे फोक्स बन जाएंगे। फिर डेवलपमेंट डेवलपमेंट प्रोसेस के द्वारा वो लोग पीजेंट सोसाइटी में भी बट जाएंगे। मतलब वो पहले फोक थे, उसके बाद धीरे धीरे वो लोग पीजेंट में बनेंगे और उसके बाद अगर और ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ तो वो लोग सिटीज़ में या फिर वो सोसाइटी अर्बन सोसाइटी बन जाएगा या फिर वो लोग कंट्री पीपल बन जाएंगे। पहले वो फोक थे, वहाँ उनको डेवलपमेंट के बाद पीजेंट पीजेंट बन गए, पीजेंट के बाद वो लोग कंट्री पीपल बन जाएंगे। इस तरीके से हम देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो अगर आप लोग गौर से देखेंगे किस तरीके से हमारा ट्राइबल सोसाइटी या फिर फोक सोसाइटी अर्बन सोसाइटी में चेंज हुआ है ये बताता है। इसका मतलब उन्होंने अच्छी तरीके से स्टडी किया था इस चीज़ को और उन्होंने जो Tribal Urban Continuum या फिर rural urban continuum, folk urban continuum, इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से डिस्कस किया था। लेकिन इन्होंने जो काम किया था ये एकदम करेक्ट है ऐसा कोई बात नहीं है, इसका भी बहुत सारा क्रिटिसिज्म है, बहुत सारे लोगों ने इनको क्रिटिसाइज़ किया था। लेकिन हमें देखना होगा कि लुइस ने किस तरीके से इस Rural Urban Continuum को क्रिटिसाइज़ किया था। इसका भी बहुत सारे प्रॉब्लम उन्होंने बताए थे। उन्होंने बताया था कि फोक अर्बन जो कॉन्सेप्चुअलाइजेशन है ये सोशल चेंज के ऊपर फोकस करता है। यहाँ पर जो भी चेंजेस है वो लोग बता रहे हैं कि गांव से सिटी की तरफ हो रहा है। यहाँ पर जो मेन सोर्सेस है चेंजेस के उसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। यहाँ पर सिर्फ बताया जा रहा है कि चेंज हो रहा है, लेकिन क्या चेंज हो रहा है वो लोग इंटरनल एक्सटर्नल बहुत सारे नेचर से चेंजेस के, बहुत सारे फैक्टर से चेंजेस का, इन सारे चेंजेस के बारे में कुछ बताता नहीं है। फिर culture change may not be matter of folk urban progression but rather an increasing और डिक्रीजिंग हेटेरोजेनिटी। यानी कि उन्होंने बोला था, लुइस ने बोला था कि हम देखते हैं कि Rural Urban Continuum में बताया जाता है कि ये एक प्रोग्रेशन है, लेकिन यहाँ पर चीज़ों के बारे में इंक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है हेटेरोजेनिटी का। ये बहुत सारी चीज़ें रूरल से अर्बन तक चीज़ें हेटेरोजेनस हो सकती है, लेकिन ऑपोजिट में अगर हम देखें कुछ चीज़ें अर्बन से रूरल तक हेटेरोजेनस हो सकता है। यहाँ इस तरीके से उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था।
और भी उन्होंने बताया था कि Robert Redfield ने जब Rural Urban Continuum के बारे में बताया था, उन्होंने चीज़ों को इंटर इंटरडिपेंडेंट बताया था कि रूरल सोसाइटी अर्बन सोसाइटी के साथ इंटरडिपेंडेंट है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी वैसी चीज़ें हैं जो इंडिपेंडेंट है, जो खुद के ऊपर सिर्फ डिपेंडेंट है, वो इंटरडिपेंडेंट नहीं है। रूरल अर्बन के ऊपर डिपेंडेंट होना चाहिए ऐसा कोई ज़रूरी बात नहीं है। यहाँ पर बहुत सारे लिमिटेशंस है Folk Urban Continuum के। जो चीज़ हम जब भी फील्ड रिसर्च करने जाएंगे यहाँ पर बहुत हमें दिक्कत देगा, इसलिए ये सारे प्रॉब्लम्स हमारे रूरल Folk Urban Continuum को अगर हम अल्टीमेट मान लेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे सीरियस प्रॉब्लम हो सकते हैं हमारे फील्ड रिसर्च के अकॉर्डिंग। इसलिए इन्होंने कहा था Folk Urban Continuum में बहुत सारे दिक्कतें हैं। Robert Redfield ने जो भी चीज़ें हैं मेनली उन्होंने फोक सोसाइटी से ही स्टार्टिंग पॉइंट अपना डिसाइड किया था। उन्होंने खुद को फोक सोसाइटी में रखते हुए उन्होंने सोचा था कि अर्बन सोसाइटी में किस तरीके का चेंजेस होगा, लेकिन ये चीज़ उनके हिसाब से जो भी प्रिमिटिव पीपल है, जो भी फोक सोसाइटीज़ के लोग हैं, उनको उन्होंने नोवेल सेवेज बताया था कि बहुत ही बढ़िया लोग हैं वो लोग, उनका जो रहन सहन है वो अलग तरीके का है। लेकिन उनके हिसाब से जो अर्बन सोसाइटी में अगर लोग चले गए तो लोगों का डाउनफॉल हो जाता है, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है। ऐसा भी ऐसा चीज़ है कि अगर हम समझे जो अर्बन सोसाइटी है वो बहुत डेवलप सोसाइटी है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन Robert Redfield ने इसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया था। अर्बन सोसाइटी को क्रिटिसाइज़ करते हुए उन्होंने Rural Urban Continuum दिया था। इस चीज़ के ऊपर भी लुइस ने बहुत ज़्यादा फोकस किया था। यहाँ पर आप लोग अगर क्रिटिसिज्म अच्छी तरीके से स्टडी करते हैं तभी आपको ये जो पूरा का पूरा Rural Urban Continuum है ये समझ में आएगा, नहीं तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। आशा करता हूँ आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा। अगर क्लास अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।